कि चत्रिस गड़ के गवर्णनर श्रीमान विश्वपुशन हरिचंदन जी मुख्यमंत्री स्रीमान भूपेश भगेल जी केंद्रिय मंत्री परिशत के मेरे सहयोगी भाई नितिन गड़करी जी मन्सुक मंडविया जी रेणुका सही जी राज के उपमुख्यमंत्री स्रीमान टीयस सीन्देव जी बाईस्त्री रमन सिंग जी अन्य महानुभाव देवियों और सज्जनों कि शत्तिस गड़ की विकास यात्रा में आज का दीन कि बहुत ही महत्वपुन है बहुत बड़ा है आज कि शत्तिस गड़ को साथ हजार करोड रुपे से अधिक की परियोजनों का उपहार मिल रहा है यह उपहार इंफ्रस्ट्रक्चर के लिए हैं कनेक्टिविटी के लिए हैं यह उपहार और शत्तिस गड़ के लोगों का जीवन आसान बनाने के लिए हैं यहां कि स्वास्त सेवाओं को बहतर बनाने के लिए हैं भारत सरकार के इन प्रोजेक्ट से यहां रोजगार के अनेकों नए आउसर भी बनेंगे यहां के धान किसानों खनीच संपदा से जुड़े उद्दम्यों और तुरिजम को भी इन प्रोजेक्ट से बहुत लाब मिलेगा सबसे बड़ी बात यह कि इनसे आदिवासिक शेत्रों में सुभीधाव और विकास की नई याक्तरा शुरू होगी मैं इन सभी प्रोजेस के लिए 36 गड़ के लोगों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों भारत में हम सभी का दस्षकों पुराना अनुभव यही है कि जहां इंफ्रास्ट्रक्चर कमजोर रहा वहाँ विकास भी उतनी ही देरी से पहुचा इसलिए आज भारत उन खेत्रों में अधिक इंफ्रास्ट्रक्चर विक्सित कर रहा है जो विकास की दोड में पीछे रह गए इंफ्रास्ट्रक्चर यानि लोगों के जीवन में आसानी इंफ्रास्ट्रक्चर यानि व्यापार कारोबार में आसानी इंफ्रास्ट्रक्चर यानि रोजगार के लाखों नए अवसरों का अंदिरमान और इंफ्रास्ट्रक्चर यानि तेज विकास आज भारत में किस तन आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर विक्सित हो रहा है यां 36 गड़ में भी नजर आता है पिछले नव वर्षों में 36 गड़ के हजारों आधिवासी गावों में प्रदान मंत्री ग्रामिन सड़क योजना के तहर्त सड़के पहुची है भारत सरकार ने यहां करीब साड़े 3000 किलोमेटर लंबी नेशनल हाइवे की परियोजनाएं सिकरुत की है इसमें से लगबग 3000 किलोमेटर की परियोजनाएं पूरी भी हो चुकी है इसी कड़ी में आठ राइपूर, कोड़ेबोड और बिलासपूर, पत्रापाली हाइवे का लोकारपन हुआ है रेल हो, रोड हो, टेलिकॉम हो, हर तरह की कनेक्टिवीटी के लिए पिछले नव साल वे भारत सरकार ने 36 गड़ में अभुद्पूर्व काम किया है साथियों, आधुनिक इंफ्रास्टेक्टर का एक और बहुत बड़ा लाब है जिस पर उतनी चर्चा नहीं हो पाती, आधुनिक इंफ्रास्टेक्टर का सम्मन सामाजिक न्याय से भी है जो सदियों तक अन्याय और असुविदा जेलते रहे, उन तक भारत सरकार आजे आधुनिक सुविदाय पहुचा रही है गरीब, दलीद, पिछडे, आधिवासी, इनकी बस्तियों को आजे सडके ए रेल लाइने जोड रही है इन दुर्गम छेत्रों में रहने वाले मरीजों को, माताओं बहनों को आज अस्पताल पहुचने में सुविदा हो रही है यहां के किसानों, यहां के मद्दूरों को इससे सीधा लाब हो रहा इसका एक और उदाहरन, मोबाइल कनेक्टिविटी भी है नव साल पहले, 36 गड़ के 20 प्रतिशत से ज़्यादा गाओं में किसी तरह की मोबाइल कनेक्टिविटी नहीं थी आज ए घटकर लगबग 6 प्रतिशत रह गई है इन में से अधिकतर जनजातिय गाओं है, नक्सल हिंसा से प्रभावित गाओं है इन गाओं को भी अच्छी 4G कनेक्टिविटी मिले इसके लिए भारत सरकार 700 से अधिक मोबाइल टावर लगवा रही है इन में से करीब 300 टावर काम करना शुरू कर चुके हैं जिन आधिवासी गाओं में पहुंचते ही पहले मोबाइल सननाटे में आ जाते थे आजुनी गाओं में मोबाइल की रिंग टॉन बज रही है मोबाइल करनेक्टिविटी पहुंचने से कितने ही कामों में अब गाओं के लोगों को मदद मिल रही है और यही तो सामाजिक न्याय है और यही तो सबका साथ सबका विकास है साथियों आज 36 गर्ण दो दो एकोनोमिक कोरिडोर से जुड रहा है राइपूर धनबाद एकोनोमिक कोरिडोर और राइपूर विशागापट्नम एकोनोमिक कोरिडोर इस पूरे एक्षेत्र का भाग्य बदलने वाले हैं यह आर्थिक गल्यारे उन आकांग्शी जिलों से होकर गुजर रहे हैं दिने कभी पिछड़ा कहा जाता था जहां कभी हिंसा और अराजकता हावी थी आज उनी जिलों में भारत सरकार की कमान में विकास की नई गाता लिखी जा रहे हैं आज जिस राइपूर विजगा पट्णम के बीच का सफर आदा हो जाएगा शिक्स लेन की ये सड़क धमतरी की धान बेल्ट कांकेर की बॉक्साइल बेल्ट और कोड़ा गाउं के हस्त सिल्की समरूति को देश के अन्य हिस्सों में जोडने का प्रमुख मार्ग बनेगी और मुझे इसकी एक और खास बात बहुत अच्छी लगी ये सड़क बन्ने जीव क्षेत्र से गुज़रेगी इसलिए इसमें बन्ने जीवों की सहुलियत के लिए टरनल और एनिमल पासेश भी बनाए जाएंगे दल्ली राजहरा से जगदलपुर रेलाइन हो अन्ता घट से राइपुर के लिए सीधी ट्रेन से वाहो इससे भी यहां के दूर सुदूर के खेत्रों में आना जाना और आसान हो जाएगा साथियों भारत सरकार का कमिटमेंट है कि जहां प्राकृतिक संपदा है वही नए अवसर बने वही जादा से जादा उद्योग लगे इस दिशा में भारत सरकार ने जो प्रयास बिते नव वर्सों में किये हैं उनसे चतिस गड़ में अवजोगी करण को नई उर्जा मिली ह भारत सरकार की नीतियों से चतिस गड़ के पास राजस्व के रूप में अधिक पैसा भी पहुंचा है विशेसकर माइन्स और मिनरल एक्ट बदले जाने के बाद चतिस गड़ को रॉयल्टी के रूप में कहीं अधिक पैसा मिलने लगा है 2014 से पहले के चार वर्षों में चतिस गड़ को तेरा सो करोड रूपे रॉयल्टी के तौर पर मिले थे जबकी 2015-16 से 2020-21 के बीच चतिस गड़ को लगबग 2800 करोड 2800 करोड रूपे रॉयल्टी के रूप में मिले हैं डिश्ट्रिक्ड मिनरल फंड की राजी बढ़ने से उन जीलों में विकास का काम तेज हुआ है जहां खनीच संपता है बच्चों के लिए स्कूल हो, पुस्तकाले हो, सडके हो, पानी की व्यवस्ता हो ऐसे कितने कामों में अब डिस्टिक मिनरल फंड का पैसा खर्च हो रहा है साथियों केंदर सरकार के एक और प्रयास का 36 गड को बहुत लाब हुआ है भारत सरकार के प्रयासों से 36 गड में एक करोड साथ लाग से जादा जंदन बैंक खाते खोले गए है आज इन बैंक खातों में छे हजार करोड रुपे से अधिक जमा है ये उन गरीब परी जनों, उनके परिवार जनों, किसानों, स्रमिकों का पैसा है जो पहले यहाँ वहाँ अपने पैसा रखने के लिए मजबूर थे आज इन जन्दन खातों की बज़ज़ से गरीबों को सरकार से सीधी मदद मिल पा रही है 36 गड के युवाओं को रोजगार मिले वो स्वारोजगार करना चाहे तो दिक्कत ना हो इसके लिए भी भारत सरकार निरंतर काम कर रही है मुद्रा योजना के तहट 40,000 करोड पे से अधिक के मदद 36 गड के युवाओं को दी गई है ये पैसे भी बिना गरंटी को दिये गए है इस मदद से बड़ी संक्या में 36 गड के गाउओं में हमारे आदिवास्य योग यूद्यों ने गरीब परिवार के युवाओं ने अपना कुछ काम शुरू किया है भारत सरकार ने कोरोना खाल में देश के छोटे उद्योगों को मदद देने के लिए भी लाखो करोड पे के विशेश योजना बन चलाई है इस योजना के तहर 36 गड़ के करीब दो लाख उद्यमों को लगभग पांच हजार करोड पी की मदद मिली है साथियों हमारे देश में पहले कभी किसी सरकार ने हमारे रहडी पट्री वालों की ठेले वालों की सूद नहीं ली इन में से जादा तर लोग गावों से ही तो जाकर शहरों में ये काम करते हैं हर रहडी पट्री और ठेले वाले को भारत सरकार अपना साथी समझती है इसलिए हमने पहली बार उनके लिए पियम स्वनिदी योजना बनाई बिना गैरंटी के उन्हें रण दिया 36 गड़ में इसके भी 60 हजार से जादा लाभारती है गावों में मन्रेगा के तहद भी परियापत रोजगार मिले इसके लिए भी 36 गड़ को 25 जार करद रुपिय से जादा भारत सरकार ने दिये है भारत सरकार का एपैसा गावों में स्रमीकों की जेब में पहुचा है दात्यों थोड़ी देर पहले यहां 75 लाग लाभारतियों को आईश्मान कार दिये जाने के शुरुवात हुई है यानि मेरे इन गरीब और आदिवासी भाई बैनों को हर साल पांच लाख रुपिये तक के मुप्त इलाज की गारंटी मिली है 36 गड़ के डेज हजार से जादा बड़े अस्पतालों में वो अपना इलाज करा सकते हैं मुझे संतोस हैं कि गरीब आदिवासी पिछडे दलित परिवारों का जीवन बचाने में आविश्मार योजना इतना काम आ रही है और योजना की और एक भी विशेस्ता है अगर 36 गड़ का कोई लाभारती हिंदुस्तान के इसे और राज्य में है और वहां उसको अगर कोई परिशानी हो गई तो ये काण वहां भी उसका सारा काम पूरा कर सकती है इतनी ताकत इस गाड़ में है मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ कि भारत सरकार इसी सेवा भाव से 36 गड़ के हर परिवार के सेवा करती रहेगी एक बार फिर आप सभी को इन विकास कारियों के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ बहुत बहुत सुबकामनाई देता हूँ धन्यवाद